क्या हमारे indian bike driving 3D game में TRACTOR आ चुका है? So guys welcome back to another Indian bike driving 3D video. आज हम बात करने वाले हैं इसके कुछ MYTHBUSTERS के बारे में जो कि आपने कमेंट किया था। इनको मैं आज कंफर्म एंड बस्ट करने वाला हूँ।
हम
हमारा पहला मिथ है कि हम लोग को रिमोट कंट्रोल जेसीबी बनाना है, फिर उसके बाद मोबाइल निकाल के एक्टिवेट बटन पे क्लिक करना है तो मैजिक होगा। सो गाइस चलो ट्राई करके देखते हैं। बेसिकली हम लोग को रिमोट कंट्रोल जेसीबी बनाने के लिए एक बाइक पे बैठना पड़ेगा जेसीबी के साथ। सो गाइस यहाँ पे मैंने बाइक को बुला लिया है। अब यहाँ पे मैं जैसे साथ बैठूंगा तो थोड़ी देर चलाने के बाद हमारी जेसीबी रिमोट कंट्रोल जेसीबी बन जाएगी।
हम
सो गाइस आप लोग यहाँ पे देख सकते हो जैसे मैं बैठ के थोड़ा सा स्टंट कर रहा हूँ। स्टंट क्या कर रहा हूँ, जैसे कि मैं थोड़ा चलाया, उसके बाद अगर मैं यहाँ पे पंच वाले बटन पे क्लिक करूंगा तो हमारी जेसीबी रिमोट कंट्रोल जेसीबी बन जाएगी। जैसा कि आप लोग अभी देख सकते हो कि अभी तो नहीं हुआ, जैसे मैं फायर वाला बटन क्लिक करूंगा तो अभी हमारी जेसीबी अपने आप वर्क करने लगेगी।
कि
सो गाइस आपको चलो मैं दिखा देता हूँ, यहाँ पे हमारी जेसीबी बन चुकी है। अब जैसे मैंने एक्टिवेट का बटन क्लिक किया तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो इस पर थोड़ी सी हलचल हो रही है, जो देखने में बहुत ज़्यादा ओपी लग रहा है।
डी
सो गाइस आपको यहाँ पे मैं बार बार क्लिक करके दिखा रहा हूँ। जैसे मैं अदर बटन क्लिक कर रहा हूँ तो यहाँ पे कुछ नहीं हो रहा, लेकिन मैं यहाँ पे अगर एक्टिवेट वाला बटन क्लिक कर रहा हूँ तो थोड़ी सी हलचल हो रही थी, जो कि देखने में बहुत ज़्यादा ओपी लग रहा था। सो गाइस अब हमारी जेसीबी नॉर्मल खड़ी हो गई है। चलो फिर से ट्राई करके देखते हैं, शायद इस बार कोई और मैजिक हो जाए। सो गाइस यहाँ पे देख सकते हो कि एक्टिवेट के बटन पे क्लिक कर रहा हूँ, लेकिन भाई हमारी जेसीबी में कोई हलचल नहीं हो रही है, जो कि पहले हुई थी, लेकिन भाई अब यहाँ पे नहीं हो रही है।
बार बार
सो गाइस यहाँ पे देख सकते हो मैं सारे बटन क्लिक कर रहा हूँ लेकिन नहीं हो रहा। लेकिन गाइस ये मैं हमारा कंफर्म है।
हमारा
अगला मिथ है कि हम लोग को घोस्ट राइडर बाइक को लेना है, फिर जो एनपीसी होते हैं पुलिस स्टेशन पे उनके पीछे वाले ग्लास पे टच करना है तो हमारे एनपीसी मतलब जो बैठे रहते हैं वो मर जाएंगे। सो गाइस चलो ट्राई करके देखते हैं। बेसिकली यहाँ पे मैंने आपके सामने देखो घोस्ट राइडर बाइक को बुला लिया है।
को
अब सबसे पहले मैं जेल पे जो बैठा रहता है उसके ऊपर ट्राई करके देखता हूँ। सो गाइस यहाँ पे इस पोजीशन पे शायद वो बंदा बैठा रहता है। सो गाइस देख सकते हो यहाँ पे मैंने जाके मतलब दीवार से लगा दिया है। अब चलो चेक करते हैं कि वो जो बंदा बैठा था जेल के अंदर वो मरा है कि नहीं। सो गाइस यहाँ पे चलो देख सकते हो, यहाँ पे देख सकते हो जो बंदा बैठा हुआ था अंदर जेल के वो मर चुका है।
कि
सो गाइस बहुत ही बुरी तरीके से मतलब मैंने मर्डर कर दिया और मेरे को कुछ हो भी नहीं रहा है, जो कि आप लोग देख सकते हो कि जितने पुलिस वाले बैठे हैं मतलब वो शांति से बैठे हैं, लेकिन भाई मैंने जेल के अंदर मर्डर कर दिया है। सो गाइस आप लोग देख सकते हो मैंने एक और एनपीसी को मार दिया है इसी ट्रिक की मदद से। सो गाइस चलो फिर से ट्राई करके देखते हैं। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो इस वाले एनपीसी को भी मैंने मार दिया है। सो गाइस आप लोग इस मैजिक को ट्राई कर सकते हो, आपको बहुत ज़्यादा मजा आने वाला है। आप लोग को बता दूं अगर आप लोग किसी एनपीसी को मारोगे तो आपको पुलिस कुछ नहीं करने वाली है।
ऐसे
सो गाइस आप लोग को यहाँ पे मैं दिखा रहा हूँ मैंने एक और एनपीसी को मार दिया है इस ट्रिक की मदद से, लेकिन पुलिस मेरे कुछ नहीं कर रही है क्योंकि भाई ये लीगल तरीका है। आप लोग देख सकते हो यहाँ पे जितने एनपीसी बैठे थे मैंने सबको मार दिया। सो गाइस ये मैं तुम्हारा कंफर्म है।
हमारा
अगला में देखिए जो पुलिस स्टेशन के बाहर पुलिस खड़े रहते हैं गन लेके, उनको हम लोग कार और बाइक से टक्कर नहीं मार सकते, उन लोग को डैमेज नहीं लगता। हम लोग घोस्ट राइडर बाइक को भी यूज कर सकते हैं। सो गाइस चलो ट्राई करके देखते हैं। यहाँ पे सबसे पहले मैं कार को बुला लिया।
मैंने
अब यहाँ पे देख सकते हो जैसे मैं टक्कर मारा इसको कोई फर्क नहीं पड़ा, चुपचाप ये खड़ा हुआ है। सो गाइस बहुत ही ज़्यादा अजीब ये देखने में लग रहा है। दूसरे वाले पे हम लोग ट्राई करते हैं। सो गाइस देख सकते हो इसको भी कोई डैमेज नहीं लग रहा है, भाई चुपचाप ये लोग खड़े हुए हैं, जो कि देखने में यार ज़्यादा फनी है।
बहुत
सो गाइस आप लोग यहाँ पे देख सकते हो इस बार मैं पिस्टल से मार के इनको अपने पीछे बुलाऊंगा, फिर ट्राई करके देखता हूँ इन लोग के ऊपर कार चढ़ाने की। सो गाइस देख सकते हो यहाँ पे ये लोग आने लगे। अब यहाँ पे मैं इनको कार से उड़ाने की कोशिश करूंगा।
को
सो गाइस आप लोग देख सकते हो इन लोग को कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, चाहे आप लोग पिस्टल से मार के इनके ऊपर कार चढ़ाओ या लोग खड़े रहेंगे तब भी इन लोग को कोई फर्क नहीं पड़ता है। सो गाइस इस बार मैं थार लेके आया हूँ, दूर से लेके मैं आया, लेकिन भाई देख सकते हो यहाँ पे ये लोग तो मेरे को ही दिए हैं।
खदेड़
और गाइस आप लोग यहाँ पे देख सकते हो मेरी ही थार को ये लोग उड़ा दिए जो कि देखने में बहुत ज़्यादा ओपी लग रहा है। सो गाइस ये में हमारा कंफर्म है। हमारा अगला में देखिए अपडेट के बाद मॉडिफाई थार की फ्रंट लाइट चेंज हो गई है। सो गाइस चलो ट्राई करके देखते हैं। बेसिकली ये हमारा पुराना वाला वर्जन है जिसमें हम लोग सबसे पहले थार की लाइट चेक करके देखते हैं। सो गाइस आप लोग यहाँ पे देख सकते हो इस वाली थार की लाइट कुछ ऐसी लग रही है जो कि ब्लैक ब्लैक कलर की दिख रही है। अब हम लोग यहाँ पे न्यू वाले वर्जन में चल के देखते हैं कि जो न्यू वर्जन में थार आई है उसकी कैसी लाइट है।
पे
सो गाइस आप लोग यहाँ पे देख सकते हो मैं न्यू वाले वर्जन में थार को बुला लिया हूँ यही वाले चीट कोड से। सो गाइस अब हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि इसकी जो हेडलाइट है सामने वाली साफ़ साफ़ पूरी चेंज हो गई है, जो कि पहले ब्लैक कलर की थी, अब इसको पूरा व्हाइट कलर का कर दिया गया है, जो कि देखने में बहुत ज़्यादा ओपी लग रहा है।
वो सो गाइस हम
ये मिथ भी हमारा कंफर्म है। हमारा अगला में देखिए हम लोग को तीन डॉग को एक के ऊपर एक स्पॉन करना है, फिर उसके बाद उनमें बैठ जाना है, फिर हमारे कैरेक्टर को सेकंड नंबर वाले डॉग में बैठना होगा। अगर ये ऐसा हो जाएगा तो हम लोग अपने कैमरा को फ़र्स्ट पर्सन करना है तो स्कैरी लुक देखने को मिलेगा।
को
सो गाइस आप लोग यहाँ पे देख सकते हो मैं डॉग को स्पॉन कर रहा हूँ लगातार। मैंने यहाँ पे तीन डॉग को स्पॉन कर लिया एक के ऊपर एक। अब यहाँ पे मैं उचक के बैठता हूँ। सो गाइस देखो यहाँ पे मैं वाले डॉग पे बैठ गया हूँ।
सेकंड
अब यहाँ पे मैं फ़र्स्ट पर्सन करके देखता हूँ। सो गाइस आप लोग यहाँ पे देख सकते हो डॉग के दांत दिखाई दे रहे हैं, जो कि देखने में बहुत ज़्यादा भयंकर लग रहा है। सो गाइस आप लोग देख सकते हो कि कितना ज़्यादा ये ओपी लग रहा है। आप लोग देख सकते हो कि अंदर से हमारा डॉग देखने में कैसा लगता है।
अंदर
सो गाइस उसके दांत साफ़ साफ़ दिखाई दे रहे थे। सो गाइस ये वाला बिट भी हमारा कंफर्म है।
हम
हमारा अगला में देखिए आरजे टूल में TRACTOR लिखो, फिर देखो मैजिक। सो गाइस चलो ट्राई करके देखते हैं। बेसिकली यहाँ पे मैंने अपना आरजे टूल ओपन कर लिया है। अब यहाँ पे मैं TRACTOR लिख के देखता हूँ कि कौन सा मैजिक होता है। सो गाइस यहाँ पे देख सकते हो मैं इंटर कर दिया, लेकिन यहाँ पे कोई मैजिक देखने को नहीं मिला है मेरे को। सो गाइस चलो फिर से ट्राई करके देखते हैं। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं मैं लिख के इंटर कर दिया हूँ, लेकिन यहाँ पे कोई TRACTOR नहीं आया है। मतलब ये वाला भी तुम्हारा बस्टेड है। तो गाइस अगर आपको अपने गेम में TRACTOR ऐड कराना हो तो आप लोग कमेंट कर देना इस वीडियो के नीचे। इन फ्यूचर TRACTOR को ऐड कर दिया जाएगा, लेकिन भाई अभी हमारे गेम में TRACTOR नहीं आने वाला है, क्योंकि भाई अभी आप लोग डिमांड नहीं कर रहे हो TRACTOR की। अगर आप लोग TRACTOR की डिमांड करोगे तभी हमारे गेम में TRACTOR देखने को मिलेगा। तो गाइस आज के लिए बस इतना ही। यहाँ पे मैंने आपके कुछ myths को लिया जो कि आपने कॉमेंट किए थे, इनको मैंने कंफर्म एंड बस्ट किया। सो गाइस आज के लिए बस इतना ही, यही थी वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना।
तो।
चलो यार मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।